दोस्तों, बिहार में 10 से भी अधिक जिलों में जिला स्तर की जो बहाली है ये शुरू की गई है। ये बहाली काफ़ी अच्छी खासी है। आठवीं, दसवीं, बारहवीं पास, स्नातक पास सभी कैंडिडेट को इस बहाली में मौका दिया गया है। तो मैं आपको पूरी जानकारी इस video में बताऊंगा कि अगर आप बिहार के किसी भी ज़िले से आते हैं, आप अपने ज़िला की बहाली के बारे में कैसे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और अभी किस किस ज़िला में बहाली आ रही है, इस video को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि आप लोग लगातार कमेंट करते हैं कि सर हमारे ज़िले के बारे में नहीं बताते हैं। मैं आपको पूरी जानकारी बता दूंगा, आप अपने ज़िला के बारे में भी देख पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे ज़िला में 10 से भी अधिक ज़िला में अभी बहाली आपकी चल रही है, जिसका अंतिम तिथि भी निर्धारित कर दिया गया है। कैसे आवेदन करना है, क्वालिफिकेशन, सैलरी सभी के बारे में हम इस video में आपको बताने जा रहे हैं। video अगर आपको पसंद आए तो इसे एक लाइक कर दीजिएगा और चाहते हैं इस प्रकार की लगातार अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। ऐसे और भी अपडेट के लिए आप हमारे साथ Whatsapp Channel, टेलीग्राम से जुड़े ताकि जो भी नोटिफिकेशन होगा इस जॉब के रिगार्डिंग मैं आपको टेलीग्राम Whatsapp Channel पर उपलब्ध करा दूंगा, जहां से आप डाउनलोड कर कर भी जानकारी को समझ सकते हैं। आइए स्क्रीन पर चलते हैं, पूरी जानकारी पूरे बिहार में किस किस जिला में चल रही है उसके बारे में मैं आपको दिखाता हूँ।
दोस्तों अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कई सारे जिला का नोटिफिकेशन हमारे सामने है। ये नोटिफिकेशन देखेंगे समाहरणालय समस्तीपुर से निकाला गया है। ये नोटिफिकेशन देखेंगे समाहरणालय भागलपुर से निकाला गया है। ये नोटिफिकेशन देखेंगे समाहरणालय खगड़िया के द्वारा निकाला गया है। ये नोटिफिकेशन देखेंगे मधुबनी के द्वारा निकाला गया है। ये देखेंगे पश्चिमी चंपारण यानी बेतिया के द्वारा निकाला गया है। ये देखेंगे औरंगाबाद से निकाला गया है। ये देखेंगे हाजीपुर से निकाला गया है। तो ऐसे इतना ही नोटिफिकेशन हमारे सामने नहीं है, कई सारे जिला में बहाली चल रही है। मैं आपको तरीका बता देता हूं, आप हर जिला का नोटिफिकेशन खुद से डाउनलोड कर कर और भी जिला की जानकारी आप देख पाएंगे, क्योंकि एक video में या बार-बार एक ही टॉपिक पे video बनाना सही भी नहीं लगता है। मैं आपको तरीका जो बता रहा हूं उसको फॉलो कर कर आप जिस भी जिला से आ रहे हैं, लगभग सभी जिला में अभी बहाली चल रही है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए पूरी जानकारी समझना शुरू करते हैं, अंत तक जुड़े रहिएगा पूरी जानकारी अगर आपको समझना है तो। सबसे पहला हमने आपको जो है video डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया है, उस लिंक पर आपको लिखा होगा IPRD link, उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो इस वेबसाइट पर आप आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आप देखेंगे जिस जिला की बहाली देखनी है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको सर्च वाले में सेलेक्ट करना है टाइप, आपको यहाँ पर टाइप चुन लेना है। अब किस डेट से किस डेट की आपको वैकेंसी देखनी है, जैसे फरवरी महीने की पूरी बहाली देखनी है, किस जिला में बहाली चल रही है, तो यहाँ पर हम 1 फरवरी चुनते हैं और आज तक, मतलब मान लीजिए आप 21 तारीख को video देख रहे हैं तो 21 तारीख तक आप चुनकर सर्च कर सकते हैं कि कितने बहाली चल रही है। यहाँ से सेलेक्ट टाइप में आपको क्या करना है, रिक्रूटमेंट चुनना है क्योंकि भर्ती के बारे में देखना है। इससे चुनकर आप जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखिए जितने भी बहाली जिस जिला में चल रही होगी सबका यहाँ पर नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से डाउनलोड करेंगे। जैसे देखिए यहाँ पर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट समस्तीपुर में चल रही है, इसके अलावा सहरसा में चल रही है, वैशाली में चल रही है, औरंगाबाद, खगड़िया, इसके अलावा देखेंगे वेस्ट चंपारण, मधुबनी, मधुबनी में दो बहाली चल रही है, आपके खगड़िया हो गया, सुपौल हो गया, अररिया हो गया, पटना हो गया, तो लगभग सभी जिला में बहाली है। इतना ही नहीं, यहाँ से फिर आप दो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो फिर दूसरे जिले की डिटेल आपको आ जाएगा। फिर यहाँ से बढ़ाएंगे इसको तो अन्य जिला की भी बहाली आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो आपको खुद से जो प्रोसेस मैं बता रहा हूँ उस प्रोसेस को फॉलो करिए और जिस भी जिला, जैसा आपका जिला का जो भी नाम है, आप उसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए उसके सामने यहाँ पर देखिए पब्लिश मैटर वाले नीचे में आपको डाउनलोड का जो ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने डिटेल नोटिफिकेशन डाउनलोड होकर आ जाएगा। ये समझ लीजिए इस प्रकार नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप देख पाएंगे। तो ये पहला तरीका था। मैं अभी आपको बताऊंगा अभी कि किस किस जिला में जो बहाली है उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो ये पहला तरीका था बहाली को देखने का, नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने का। दूसरा तरीका ये है कि बिहार के सभी जिला का हमने आपको लिंक उपलब्ध करा दिया है। All district NIC portal link description box में लिंक होगा, जिस पर क्लिक करेंगे इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर सभी जिला का नाम आपको मिलता है। अब आप जिस जिला से आते हैं, जैसे मान लीजिए हम भागलपुर से आते हैं तो भागलपुर का देखना है तो भागलपुर के सामने हमको क्लिक करना है। सभी जिला का सेम प्रोसेस है। आप अपने जिला का नाम के सामने जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नोटिस वाले डैशबोर्ड मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे, एक ऑप्शन रिक्वायरमेंट का मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए जो भी रिक्वायरमेंट चल रही होगी उस जिला में आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। जैसे वन स्टॉप सेंटर में भागलपुर में अभी बहाली चल रही है, जो कि 19 फरवरी 2024 के डेट में नोटिफिकेशन जारी किए गए। ये बहाली की अंतिम तिथि 4 मार्च 2024 तक रखे गए हैं, तो आप यहां से इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। एक और बहाली आपकी चल रही है डिस्ट्रिक्ट हब में, तो इसका भी नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। आप यहां से क्या करेंगे, डाउनलोड वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ये नोटिफिकेशन डाउनलोड होगा जिसमें बहाली की पूरी जानकारी आपको यहाँ पर बताई गई है। इसी अनुसार और भी जिला का देखना है, जैसे अभी पटना में भी बहाली चल रही है तो आप डायरेक्ट आएंगे यहाँ पर पटना वाले लिंक पर क्लिक करेंगे, फिर वही प्रोसेस नोटिस वाले सेक्शन में आकर रिक्वायरमेंट वाले सेक्शन पर आपको आना है। तो पटना में देखेंगे पंद्रह तारीख के डेट में तीन बहाली को लेकर नोटिफिकेशन आपके जारी किए गए हैं। जब आप यहां से व्यू वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नोटिफिकेशन डाउनलोड होगा। एक बहाली का डिटेल यहां पर मिल जाएगा, दूसरा नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे तो अलग बहाली की डिटेल आ गई, तीसरा नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे तो अलग बहाली की नोटिफिकेशन आएगी, जिसमें सब में अलग अलग बहाली है, आप इस प्रकार डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमने आपको बताया कि दो तरीका है, अगर उस तरीका में अगर आपके जिला का नाम यहाँ नहीं दिखता है तो आप डायरेक्ट उनके वेबसाइट पर जाकर, एनआईसी पोर्टल पर जाकर नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब आइए बहाली के बारे में पूरी जानकारी समझते हैं। जैसे सबसे ज़्यादा अभी बहाली चल रही है सभी जिला में डब्ल्यू सी डी सी जो डिपार्टमेंट है, जिला प्रोग्राम शाखा, इसमें आपकी बहाली आई सी डी एस के द्वारा चलाई जा रही है। इसमें देखेंगे अलग अलग पद रखे गए हैं और क्वालिफिकेशन अलग अलग रखे गए हैं। जैसे देखिए क्रेच वर्कर का पद है, एक सीटों पर बहाली है। कोटि देखेंगे अनारक्षित है। इसके लिए योग्यता अर्हता बताया गया कि आप स्नातक उत्तीर्ण होने चाहिए, बच्चों के साथ किसी भी संस्था, स्कूल, आंगनबाड़ी या प्ले स्कूल में, में आपने काम किया होगा, तीन साल का आपके पास अनुभव होगा। महिलाओं के लिए ये जो सीट है आरक्षित है, इसमें न्यूनतम उम्र आपकी इक्कीस साल, अधिकतम चालीस साल। मतलब सारा डिटेल आपको नोटिफिकेशन में दे दिए गए हैं, कहीं भी आपको भटकने की जरूरत नहीं है। इसमें सैलरी आपकी जो होगी चौदह हजार सात सौ तीस रुपये आपकी होगी। ये जो पद होगा संविदा पे आधारित होगा, ध्यान रखिएगा। दूसरा जो पद इसमें रखे गए हैं सहायक क्रेच वर्कर का है, एक पद है, इसमें भी सैलरी आपकी जो है ग्यारह हजार छः सौ चालीस रुपया, बारहवीं पास जो कैंडिडेट है आवेदन कर सकते हैं। अब इसके लिए आवेदन कैसे करना है, तो आवेदन करने के लिए आपको ईमेल करना होगा। ये ईमेल आईडी दिए गए हैं, इस पर आप ईमेल करेंगे विज्ञापन प्रकाशित होने के पंद्रह दिनों के अंदर में। मतलब यहाँ पर देखेंगे समस्तीपुर का नोटिफिकेशन 20 फरवरी 2024 को जारी किया गया है, तो इससे 15 दिन आगे आप जोड़ लीजिएगा, ये इसका अंतिम तिथि रहने वाला है। इस प्रकार समस्तीपुर की बहाली के बारे में हमने समझा। अब अगला जिला के बारे में समझते हैं। अगली जो बहाली है आपकी हाजीपुर से होने वाली है, इस जो कि वैशाली जो समाहरणालय है वहां से निकाली गई, विज्ञापन संख्या दिए गए हैं। ये भी बहाली आपकी डब्ल्यू सी डी सी में होने वाली है। नीचे आएंगे, अलग अलग इसमें पद रखे गए हैं, जैसे जिला मिशन समन्वयक के पद पर है, एक सीट रखे गए हैं, इसमें जो आपकी सैलरी है चालीस हजार रुपये रखे गए हैं। जेंडर स्पेशलिस्ट का है जिसमें दो सीटें रखी गई है, तेईस हजार रुपये इसमें सैलरी है। कुल मिलाकर देखेंगे एम टी एस के भी पद है, डाटा एंट्री ऑपरेटर का भी है, लेखा सहायक का भी है, वित्तीय साक्षरता में विशेषज्ञ की बहाली है। सब में अच्छी खासी सैलरी इसमें दिए गए हैं। बाकी इसके लिए भी आप इनका जो नोटिफिकेशन Vaishali dot N I C dot in के वेबसाइट पर भी जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसमें जो कैंडिडेट आवेदन करना चाहते हैं आप इस पर ईमेल कर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा।
अगली बात करें अगली बहाली की, तो अगली बहाली आपकी औरंगाबाद जिले से निकल कर आ रही है। यहाँ पर भी जो बहाली है डब्ल्यू सी डी सी डिपार्टमेंट के द्वारा निकाला गया वन स्टॉप सेंटर में जो पदे खाली है उसको भरने के लिए ये पद बहाली जो है निकाला गया है। अब इसमें देखिए पद बताया गया है कि केस वर्कर का है, जिसमें आपकी जो योग्यता बताए गए हैं कि कानून या समाज कार्य या समाज शास्त्र या समाज विज्ञान मनोविज्ञान में आपने स्नातक किया होना चाहिए। कार्य अनुभव बोले गए हैं तो प्राथमिकता आपको पहले दिया जाएगा। तीन साल का अनुभव बताया गया है, एक सीटों पर बहाली है। आपकी आयु अधिकतम चालीस साल होगी और यहाँ पर बताया गया मानदेय आपकी बाईस हजार रुपये होने वाली है। बाकी यहाँ पर देखेंगे मनोसामाजिक परामर्शी का भी है, इसमें बाईस हजार रुपये सैलरी है। आप क्वालिफिकेशन एक बार अपने स्तर से देख लीजिएगा। अगर मैं सबका अगर डिटेल में बात करूंगा तो ये वीडियो काफ़ी लंबा होगा, इसलिए मैं पद और जो इम्पोर्टेंट डिटेल है मैं बता देता हूँ। कंप्यूटर के जो ज्ञान रखने वाले कैंडिडेट है, कार्यालय सहायक का पद है जिसमें कंप्यूटर या आईटी में आपका डिप्लोमा मांगा गया है, इसमें सत्रह हजार रुपये आपकी सैलरी होने वाली है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर सात अलग अलग प्रकार के पद है। सुरक्षा प्रहरी और रात्रि प्रहरी का है, जिसमें बहुत सारे पद मैट्रिक स्तर पर भी है, बहुत सारे स्नातक स्तर पर भी है। तो आप देख लीजिएगा, पदों की संख्या भी बताया गया, सैलरी भी आपको बताया गया है और नीचे अन्य जानकारी दिए गए कि इन पदों के लिए न्यूनतम उम्र आपकी अठारह साल होगी। अलग अलग कैटेगरी के लिए आपको उम्र बता दिए गए हैं कि किस कैटेगरी के लिए कितने होंगे। अब इसके लिए जो आवेदन करना चाहते हैं आपको ईमेल आईडी दिए गए हैं, आप ईमेल आईडी पर आवेदन कर सकते हैं। इसका अंतिम तिथि भी बता दिए गए हैं। अब ईमेल आईडी पर आपको आवेदन जो मांगा गया है इसमें आवेदन कैसे करना है, तो आपको एक क्या करना है, आपका जो बायोडाटा होगा, बहुत सारे विज्ञापन में आपको आ, क्या है कि इसका फॉर्म दे दिया गया है, उस फॉर्म को भरकर आप ईमेल कर सकते हैं अपनी योग्यता वाले प्रमाण पत्र को लगाकर। जिसमें नहीं दिया गया तो आप अपना एक जो है रिज्यूम तैयार कर लीजिए। रिज्यूम में जो भी डिटेल इन्होंने मांगा है वो सभी डिटेल के बारे में बता दीजिए और आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट इसमें मांगे गए योग्यता, उन तमाम डॉक्यूमेंट का फोटो क्लिक कर लेना है। उसके नीचे आपको साइन जरूर कर देना है और इन सबको क्या करना है, ईमेल कर देना है इस ईमेल आईडी पर। सबका नोटिफिकेशन में अलग अलग ईमेल है, आप ईमेल कर दीजिएगा। तो ये आपकी बहाली जो निकल कर आ रही थी ये आपकी औरंगाबाद से आ रही थी। अब बात करते हैं अगली जो बहाली आपकी निकाली गई है पश्चिमी चंपारण जो कि बेतिया से है। इसमें भी आपके जो पद है लगभग वही पद सब रखे गए हैं। इसमें सैलरी आपको बताए गए हैं, आप एक बार देख लीजिएगा। बाकी इसके लिए जो ईमेल आईडी दिए गए हैं फॉर्म भरने के लिए, इस ईमेल पर आप फॉर्म जो है भर सकते हैं। इसका अंतिम तिथि आपको बता दिए गए कि इस तिथि तक आप हर हाल में अपना फॉर्म को भेज सकते हैं। बात करें अगले जिला की बहाली की, तो अगला जो बहाली आपकी है मधुबनी से निकल कर आ रही है। मधुबनी में भी आपको लगभग उसी पदों पर बहाली है, क्योंकि ये डिपार्टमेंट जो है आपकी सामान्य ही है, यानी वन स्टॉप सेंटर पर आपकी बहाली होने वाली है। तो ये सभी जो बहाली है लगभग जिला में अभी चल रही डब्ल्यू सी डी सी जो डिपार्टमेंट है उनके द्वारा बहाली निकाली गई है, जिसे महिला एवं बाल विकास निगम के नाम से आप जानते होंगे, उसमें ये बहाली आपकी होने वाली है। इसमें भी देखेंगे कई सारे पद है, पांच अलग अलग प्रकार के पद है, जिसमें आपके सैलरी पूरी डिटेल दी गई है और आवेदन करने वाले कैंडिडेट इनके वेबसाइट से आप जो है इनका आवेदन पत्र है वो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और साथ ही साथ आवेदन आपको करना है तो इसके लिए आपको पूरी जानकारी बताए गए हैं। आप 27 फरवरी 2024 तक आप फॉर्म को भर सकते हैं। बात करते हैं अगली बहाली की, तो अगली बहाली आपकी जो होने वाली है वो खगड़िया में होने वाली है। खगड़िया में जो आपकी बहाली होगी इसमें भी आपको जो है तीन अलग अलग प्रकार के पद रखे गए हैं और इसके लिए आपके जो फॉर्म मांगे गए इसका अंतिम तिथि आपको बता दिए गए कि इस तिथि तक आप फॉर्म भर सकते हैं। ईमेल आईडी आपको दिए गए, इस ईमेल पर आपके फॉर्म स्वीकार किए जाएंगे। खगड़िया में आपकी दो बहाली चल रही है। एक बहाली आपकी जो है सुपरवाइजर के पद पर भी रखे गए हैं, जो कि आंगनबाड़ी सुपरवाइजर के पद है। उसके लिए हमने डिटेल वीडियो ऑलरेडी चैनल पर बनाया है, आप देख सकते हैं। देखिए उसके लिए क्वालिफिकेशन ये है कि आपने 10 साल काम किया होगा आंगनबाड़ी में तो तो ही आप सुपरवाइजर के पद पर भर सकते हैं। तो इस प्रकार के क्वालिफिकेशन है तो आप इसके लिए भर सकते हैं और 10वीं पास आप कम से कम होने चाहिए और 10 साल का आपका अनुभव होना चाहिए सेविका पद पर, तो आप फॉर्म को भर पाएंगे। अगला जो बहाली है आपकी भागलपुर से निकाली गई है। भागलपुर में भी आपको अच्छी खासी बहाली निकाली गई है। इसमें देखेंगे आठ अलग अलग प्रकार के पद है, जिस जिसमें देखेंगे सुरक्षाकर्मी रात्रि प्रहरी का है, तीन सीटों पर बहाली है, तेरह हजार रुपये सैलरी है। बहुउद्देशीय कर्मी कुक की बहाली है जिसमें तेरह हजार रुपये आपकी सैलरी है। पारा मेडिकल की आपकी जो है बहाली है जो कि महिला के लिए आरक्षित है, इसमें एक सीटें है। तो इस प्रकार यहाँ पर भी आपकी बहाली निकाली गई है। इसके लिए भी बताया गया कि जो इच्छुक कैंडिडेट है जो आवेदन करना चाहता है इस ईमेल पर अपना पूरी डिटेल आप भेज सकते हैं। बाकी आवेदन जो करना है इनका नोटिफिकेशन जारी होने के पंद्रह दिनों के अंदर में ही करना है। अब भागलपुर में जो बहाली आपकी है दो निकाली गई है अलग अलग। यहाँ पर एक और बहाली है जो कि आप देख पाएंगे, इसमें भी कई प्रकार के अलग अलग पद है। इसके लिए भी आपको बताया गया कि आवेदन करने के लिए ये ईमेल आईडी दिए गए, इस पर आप ईमेल कर सकते हैं। अगली जो बहाली आपकी होने वाली है वो पटना में है। पटना में तीन अलग अलग बहाली निकाले गए हैं। पहला ICDS के द्वारा निकाला गया है, इसमें इतने सारे पद रखे गए। इसमें भी देखेंगे आठ अलग अलग प्रकार के पद है, जिसके लिए बहुत सारे पद में देखेंगे आठवीं पास बोले गए और दो साल का अनुभव बोले गए, बहुत में आपको मैट्रिक बोले गए, किसी में आपको स्नातक बोले गए हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे किसी में इंटरमीडिएट बोले गए हैं और सबके सैलरी के बारे में भी आपको यहाँ पर जानकारी दिए गए हैं, आप देख लीजिएगा। बहुत सारे नोटिफिकेशन में क्या है कि इसका आवेदन फॉर्म इसमें दे दिए गए हैं, तो आपको इसी फॉर्म को भरना है जिसमें विज्ञापन संख्या, आपको नाम, अपना जो भी पद है, पद का नाम यहाँ पर लिखिएगा, फिर अपना नाम, जन्मतिथि, माता का नाम, ये सब लिखना है। आपको एक फ़ोटो चिपकाना है और यहाँ पर आपको साइन करना है। पूरी जानकारी फॉर्म में आपको ऑलरेडी बता दिए गए, जो जो डॉक्यूमेंट लगा रहे हैं वो आप बताएंगे। और इस फॉर्म को क्या करना है, आपको ईमेल करना है। इसका ईमेल आईडी आपको यहाँ पर दिए गए हैं, इस पर भेज सकते हैं, या आप चाहे तो इसका हार्ड कॉपी डाक के माध्यम से भी आप भेज सकते हैं। जिला प्रोग्राम कार्यालय पटना, विकास भवन, द्वितीय तल, गांधी मैदान, ये पिन कोड है, यहाँ आप भेज सकते हैं। तो आपके ऊपर है, आप ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे भी चाहे वैसे आप आवेदन कर सकते हैं। पटना में एक और आपकी बहाली जो है चल रही है, इसमें देखेंगे पांच अलग अलग प्रकार के जो है पद रखे गए हैं, सबके लिए योग्यता आपको बताए गए हैं, आप देख लीजिएगा। जिसके लिए भी अप्लाई करना है आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी आपको फॉर्म यहाँ पर दिए गए हैं और बाकी इसमें भी बताया गया कि आप फॉर्म इस ईमेल पर भेज सकते हैं, या आप चाहे तो आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से भी आप भेज सकते हैं। तो इतने सारे बहाली चल रही है। इसके अलावा भी बहुत सारे जिला की बहाली हमने इसमें कवर नहीं किया है। आप खुद से नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे तो आपको और भी जिले की जो बहाली के बारे में जानकारी है वो आपको मिल पाएगी और उसमें पूरी जानकारी ऑलरेडी आपको बता दिए गए हैं, आप यहाँ से देख पाएंगे।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको पूरी जानकारी बताया कि बिहार के अभी किस किस जिला में बहाली चल रही है। इसके अलावा आप अपने जिला की बहाली कैसे देख सकते हैं उसके बारे में भी हमने बताया। उम्मीद करता हूँ क्लियर जानकारी आपको मिली होगी। ये सभी नोटिफिकेशन हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे और भी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।